श्योपुर-गरीबों को एक रुपए किलो गेहूं और दो रुपए किलो चावल देने के लिए सरकार द्वारा गांव-गांव में कंट्रोल दुकानें तो खुलवाई गई है,लेकिन राशन की कालाबाजारी पर लगाम न लग पाने की वजह से सरकार की इस महत्वपूर्ण योजना को जमकर पलीता लग रहा है। राशन की कालाबाजारी का एक ताजा मामला सामने आया है। गरीबों के राशन की कालाबाजारी किए जाने का ताजा मामला श्योपुर के भेला-भीमलत गांव का है, जहां कंट्रोल संचालक द्वारा दो महीने का राशन ब्लेक में बेचकर कंट्रोल के गेट पर ताला लगा रखा है। ऐसे में कंट्रोल के राशन पर निर्भर रहने वाले इन दो गांवों के सैकड़ों गरीब आदिवासी परिवारों के लोग मेहनत मजदूरी का सारा पैसा बाजार से 20 रुपए किलो का आटा और अन्य राशन खरीदने में ही खर्च करने को मजबूर है, जबकि जिनके घरों में कोई कमाने वाला नहीं है उन परिवारों की हालात तो और भी अधिक खराब है। वह आस पड़ोस से आटा चावल उधार लेकर अपने परिवार का गुजारा करने को मजबूर है, जिसे आप भी इन तस्वीरों में देख सकते हैं कि किस तरह से कंट्रोल पर ताला लटका हुआ है और ग्रामीण बीपीएल और अंत्योदय के राशन कार्ड लेकर पिछले दो महीने से कंट्रोल दुकान खुलने का इंतजार कर रहे हैं। राशन ब्लेक कर पिछले दो महीने से कंट्रोल दुकान न खोले जाने के बारे में जब ग्रामीणों से बात की तो वे कंट्रोल संचालक पर राशन ब्लेक करने के आरोप लगाते हुए बोले कि उन्हें दो से तीन महीने से राशन ही नहीं मिला है, जिससे उन्हें बेहद तकलीफ हो रही है। श्योपुर से तेज प्रताप सिंह।
जा रहा फिर भी भी समय से सुना भी करे, हर बार सुनावे फिर भी इतने सुने नहीं, निकल जावे। परसों के दिन कल ले आओ, पर दिन आवा नहीं तो पर दिन को के गयो कि मैं कल ले आ रहा हूँ, तो कल नहीं आयो। फिर आज की बात देख आदमी ना आदमी आए हैं।
कितने महीने से नहीं आया?
तीन महीना से नहीं मिला।
राशन ही नहीं मिला? क्या क्या राशन मिलता है आपको पहले से?
जैसे आ, आधे को मिल जाता और आधे को नहीं मिलता, आधे राशन रह जाते हैं, मतलब पूरा नहीं मिलता।